सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Career Gyan पर। दोस्तों एक बार फिर हम आपके लिए स्वास्थ्य विभाग की एक और नई भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। जी हां दोस्तों, Health Department के अंतर्गत Staff Nurse के खाली पदों को भरने के लिए बम्पर भर्ती होने जा रही है। 6000 से ज़्यादा वैकेंसीज हैं जिनको भरने के लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। बारहवीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया की वैकेंसीज हैं, सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स भारत के किसी भी राज्य से इस भर्ती के लिए लास्ट डेट 26 मार्च 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए, कैसे आप इस भर्ती के ऑफिशियल Notification की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। इस वीडियो को अंत तक देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट्स क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस भर्ती की पूरी जानकारी। स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत ये भर्ती होने जा रही है, जहां पर पोस्ट का नाम है Staff Nurse। Staff Nurse की इस पोस्ट के लिए यहां पर 6114 वैकेंसीज हैं, जिनको भरने के लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट का कम से कम बारहवीं क्लास पास होना जरूरी है, प्लस उनके पास जीएनएम का डिप्लोमा या फिर बीएससी की डिग्री नर्सिंग के अंदर होनी जरूरी है इस भर्ती में पार्टिसिपेट करने के लिए। आयु सीमा आपकी मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम उनतालीस साल रखी गई है। सैलरी की अगर बात की जाए तो यहाँ पर सैलरी आपको उनतीस हज़ार आठ सौ रुपये प्रति महीना के हिसाब से लेवल नाइन के तहत प्रोवाइड करा दी जाएगी। फीस यहाँ पर जनरल और ओबीसी के लिए एक सौ साठ रुपये है। एससी, एसटी और पीएच कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं है। ये आवेदन शुल्क आप गवर्नमेंट रिसिप्ट पोर्टल सिस्टम के आधार से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका रिटन एग्जामिनेशन और इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। ऑनलाइन आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। वेबसाइट है W B H R B dot in. Job location West Bengal है। ऑल इंडिया में आप कहीं से भी आवेदन कर सकते हो। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट 17 मार्च 2021 है। वहीं पर ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट की अगर बात की जाए तो वो 26 मार्च 2021 है। तो दोस्तों ये थी स्वास्थ्य विभाग की इस भर्ती की पूरी जानकारी। इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट की पीडीएफ को ओपन करके पूरी डिटेल आप उसमें से रीड कर सकते हो। जी हां दोस्तों, इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट की पीडीएफ का डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट खुल जाएगा। ये इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है। यहाँ से आप पूरी डिटेल विस्तार पूर्वक वन बाय वन करके रीड कर सकते हो, जैसे कि क्या पोस्ट का नाम है, कितनी उसके लिए नंबर ऑफ वैकेंसीज है, कितनी सैलरी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी और कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है। ये पूरी डिटेल आपको यहाँ पर वन बाय वन करके प्रोवाइड कराई गई है, जो कि आप यहाँ से रीड कर सकते हो। पूरी डिटेल यहाँ से केयरफुली रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो।
ऑनलाइन आवेदन करने के लिए लिंक भी आपको हमारी वेबसाइट के इसी पेज पर प्रोवाइड कराया गया है। जी हाँ दोस्तों, इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए Apply Online का डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए ऑनलाइन पोर्टल खुल जाएगा। ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए West Bengal health recruitment board का ऑनलाइन पोर्टल है। यहाँ से आप सिंपली इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम डेली बेसिस पर आपके लिए ऐसी ही बिग Government Jobs की अपडेट अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।